Hello and welcome to everyone. आज हम integral calculus के इस पार्ट में Reduction Formulae Part 3 करेंगे। इसके पहले के वीडियो में मैंने पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड कवर कर दिया है। ये दोनों जो वीडियोस थे इससे मैंने साइन, कोसाइन और टैन इन तीनों पार्ट को कवर किया है। इन तीनों पार्ट में के बेस पर मैंने साइन का कोसेक, कॉस का सेक और टेन का कॉट भी इसी के बेस पे करना आपको सिखाया है। टेन के लिए मैंने करा दिया है, सेक कॉसेक आप इसी के बेस पे कर सकते थे। आइए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में एक मैंने एक ऐसा फंक्शन लिया है जो एल्जेब्राइक प्लस एक्सपोनेंशियल दोनों को कंबाइन करके सॉल्व करूंगा, जो कि आपके एग्जाम के पैटर्न का पार्ट टू रहेगा, क्योंकि ये जो टाइप टू वाला क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ ये भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आगे हम करेंगे एल्जेब्राइक के साथ ट्रिग्नोमेट्रिक भी, वो आगे वाले वीडियोस में रहेंगे। आज के वीडियो में एल्जेब्राइक प्लस एक्सपोनेंशियल के फंक्शन को कैसे सॉल्व किया जाता है ये देखेंगे। आइए देखते हैं। देखिए ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को सपोज कर लिया मैंने, इसके लिए रिडक्शन फार्मूला हमें जनरेट करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन को अगर लिखा जाए तो ये हमें रिडक्शन फार्मूला जनरेट करना है फॉर साइन एक्स ई की पावर एक्स का। देखिए सबसे सिंपल सी बात एक चीज जान लो, आप लोग को पता भी होगा, इसमें x के पावर n जो दिख रहा है ये एल्जेब्राइक है और e to the power a x है क्या, एक्सपोनेंशियल है। अगर हम इंटीग्रेशन बाय पार्ट की बात करें तो हमने एक सीक्वेंस को फॉलो किया था आईलेट। आईलेट में हमें इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग एल्जेब्राइक और एक्सपोनेंशियल की अगर बात करें तो हमारा क्वेश्चन को सॉल्व करने का सीक्वेंस ऐसा रहता है, ठीक है। तो हम एल्जेब्राइक पहले करेंगे, उसके बाद एक्सपोनेंशियल करेंगे। अब देखिए बाई पार्ट मेथड अगर लगाते हैं इसमें, सबसे पहले हमें एल्जेब्राइक फंक्शन को पार्ट ए मानना है और दूसरे वाले को पार्ट सेकंड मानना है इस सीक्वेंस के अकॉर्डिंग, ठीक। आइए बाई पार्ट करते हैं। अगर बाई पार्ट करोगे तो first function integration of second e to the power a x d x minus integration of d d x of x power n, first function का differentiation into integration of second, by part method लगा दिया। अब देखिए x to the power n इसके इक्वल टू मैंने मान लिया है I N, क्या हो जाएगा ई के power a x over a minus, इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो n x to the power n minus one करेंगे क्या हो जाएगा e to the power a x over a, a होगा। अब देखिए ये I N equal to हम सॉल्व कर रहे हैं, अब इसको थोड़ा सा अगर मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन करके लिखूं, देखिए x to the power n e to the power a x over a, देखिए n और a दो कांस्टेंट वैल्यू है, इनको अगर बाहर निकाल के लिखा जाए तो क्या हो जाएगा, n by a in bracket n x to the power n minus one e to the power a x. अब ध्यान से देखें ये I N है। देखिए जब हम n के लिए I N लिख रहे हैं तो, तो n की वैल्यू n थी, ठीक। अब देखिए यहाँ पे n की वैल्यू n minus one है, n की जगह पे n minus one है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, x to the power n e to the power a x over a, n by a तो हमने कॉमन लिया था, ये फंक्शन हो जाएगा I N minus के लिए रिडक्शन फार्मूला जनरेट होके मिल चुका है, जो कि I n equals to x to the power n e to the power a x over a और minus n minus one I n minus one. तो ये रिडक्शन फार्मूला है आपके इस वाले फंक्शन के लिए, जो कि है x to the power n e to the power a x d x. So आज के इस वीडियो में यही कॉन्सेप्ट, आगे के वीडियो में हम नए टाइप के साथ फिर से मिलते हैं। तब तक के लिए good luck for your exam and.